हाथ में बैनर पोश्टर, मन में इंकलाब, एक स्वर में बुलंद की आवाद ये आक्रोश है पौडी की उस जनता का, जो खुद को ठगा महसूस कर रही है विरोध के इस स्वर की गुंज, पौडी की सडकों पर हर ओर सुनाई दे रही है जना क्रूश सैलाब बनकर सडकों पर उत्रा और हुक्मरानों के खिलाप मोर्चक हो दिया पौडी के लोगों ने क्रांती का एक नया बिगुल फोग दिया है जन सैलाब की ये तस्वीरें पौडी जिले की हैं जहां शहरबासियों ने अपनी मूल समस्याओं को लेकर शासन प्रशासन के खिलाप विरोध का बिगुल फोग दिया लोगों का ये आक्रोश जनाक्रोश रैली के रूप में सामने आया हजारों की संख्या में लोग जनाक्रोश रैली में शामिल हुए इन लोगों ने सरकार से मूलभूत सुबधाएं देने की मांग की जिनसे की अब तक वो अंचित हैं पौडी के लोग घुद को ठगा महसूस कर रहे हैं ये वो लोग है जो सरकार की उपेक्षा का सिकार हैं उत्राखंड को राज्य बने दो तशक बीच चुके हैं लेकिन अभी तक पौडी के लोग विकास की बाट जो रहे हैं लोगों का कहना है कि पौडी में आज भी बुन्यादी सुविधाओं का आभाव है यहाँ ना पीने का पानी है ना अच्छी सडके है ना इलाज की व्यवस्था है ना ही बेहतर शिच्छा है यह वो तमाम मूलभूत सुविधाएं हैं जिनकी पौडी वासी लंबे समय से मांग कर रहे हैं लेकिन अभी तक इनकी मांगों को पूरा नहीं किया गया है जिसके चलते पौडी के लोग सरकार पर सौतेला व्योहार करने का आरोप लगा रहे हैं देखिए जो संगर समीति के यहां पर गटन हुआ है हमने एक स्ट्रेटीजी पर काम किया कि इमांदार पहल अगर कहीं पर होती है तो जनता साथ देती है यह उत्रा का नाम दिलों चमनिसी का है और हम लोगों ने राजनितिक स्वार्दों से परे होकर जो इमांदार पहल की है राज जो सेलाव अपनी सडकों पर देखा पौड़ी की दिन सम्मस्याओं को लेकर जो आक्रोज जना को सडकों पर देखा है वो इसकी पनिनिती है और हम इस मुहिम को यहीं जारी रखेंगे जब तक हमारी मांगों पर सरकार अमल न कर दे वैसे तो पौड़ी के लोग पहले भी अपनी मांगों को लेकर आंदोलन करते रहे हैं लेकिन इस बार इन्होंने नई क्रांदी का विगुल फोक दिया है क्योंकि इस बार हर उम्र और हर वल्द के लोग अपनी मांगों को लेकर सडकों पर उतराए हैं प्रदर्शन कारियों ने साफ कर दिया कि जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं होती तो यह आंदोलन क्यों ही चलता रहेगा और अगर जल्द ही सरकार ने उनकी मांगे नहीं मानी तो वो आमरण अंशन पर बैट जाएंगे देखी मुझे लगता है कि राज एकठन के बात सही जिस तरह से पौड़े की उपेक्षा होती आई है उसे को लेकर आज पौड़े की जंता स्वयम अपने आप सड़कों पर उतरी है पौड़े के व्यापारियों ने इसमें पूरा सहीयोग किया है बजारबंदी में और हमारी दामी सरकार के प्रयासों से उत्राखंड विकास की नई इबारत लिख रहा है प्रदेश के कोने कोने में विकास पहुच रहा है परेटन से लेकर तीर्थ तक उत्योगों से लेकर क्रिशि तक हर छेत्र में उत्राखंड तेजी से आगे बढ़ रहा है लेकिन अभी भी देव भूमी में कई ऐसी जगे है जहां मूल भूत सुविधाओं का अभाव है पौड़ी के लोग भी ऐसे बुनियादी कि मांग कर रहे हैं इस बार एक चुठ होकर लोगों ने अपने हक में आवाज बुलंद की है देखना होगा कि ये आवाज शासन प्रशासन के कानू तक पहुंचती है या नहीं पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन दबाएं और देखते रहें श्रेश चुतराखन